नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 15 जुलाई 2022 के दैनिक क्विज प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू तथा इंडियन एक्सप्रेस समाचार पत्र से संबंधित प्रमुख आलेखों के आधार पर प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। साथ साथ विगत वर्षों में UPSC के द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए अलग-अलग प्रश्न हम आपको अभ्यास के लिए देते हैं, वह भाग होगा। और अंत में आज के प्रमुख तथ्य की हम चर्चा करेंगे। आज के दैनिक क्विज को प्रारंभ करने से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। साप्ताहिक समसामयिकी की श्रृंखला में हमारी एक्सप्लेन श्रृंखला को कल यानी शनिवार को रात्रि 8 बजे लाइव रूप में प्रसारित किया जाएगा और कल हमारा विषय होगा हेट स्पीच और धारा 295 ए। इसके संदर्भ में अलग-अलग जो पक्ष हैं जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हैं, उनकी चर्चा कल रात 8 बजे लाइव रूप में की जाएगी। आप एक्सप्लेन के इस सत्र में लाइव रूप में भाग लें और हेट स्पीच और धारा 295 ए के संदर्भ में अलग-अलग पक्षों को समझें। आज के पहले प्रश्न को हम देखते हैं। शिमला समझौते के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या हैं। पहला, यह इंदिरा गांधी और जियाउल हक के बीच में हुआ एक समझौता था। ध्यान रखें, यह समझौता 2 जुलाई 1972 को हस्ताक्षर किया गया था और प्रमुख रूप से उद्देश्य ये था कि 1971 का भारत और पाकिस्तान का जो प्रमुख रूप से विवाद हुआ था, हम कह सकते हैं बांग्लादेश के निर्माण के रूप में, उन प्रक्रियाओं के बाद एक शांति समझौते के रूप में 2 जुलाई 1972 को शिमला समझौता उस समय की भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और उस समय के पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच में हुआ था, न कि जियाउल हक। इस आधार पर पहला कथन गलत है। दूसरा, इस पर वर्ष 1972 में हस्ताक्षर किए गए, तो हमने देखा 2 जुलाई 1972, दूसरा कथन सत्य है। तीसरा, हिमाचल प्रदेश के शिमला में एलरसली हाउस में समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। ध्यान रखें, यह हस्ताक्षर बर्नेस कोर्ट में किया गया था, जिसको राजभवन भी कहा जाता है। तो आप ध्यान रखें, इसे बर्नेस कोर्ट में किया गया था, जिसको राजभवन के नाम से भी एक तरह से जाना जाता है, शिमला में यानी हिमाचल प्रदेश में। तो इस रूप में आप ध्यान रखें, प्रमुख रूप से ये आपका एलसरली हाउस नहीं है, ये बर्नेस कोर्ट है जिसे राजभवन भी कहा जाता है। तो तीसरा कथन गलत है, केवल दो सत्य हैं। इस आधार पर हमारा उत्तर हो जाता है बी, केवल दो सत्य हैं। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि 1972 में जो शिमला समझौता हस्ताक्षर किया गया था और उसके पहले 1971 का जो भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध था, उसके संदर्भ में एक एग्जीबिशन का आयोजन किया गया है। उसी आधार पर हमने आपसे यह प्रश्न पूछा है। आज के दूसरे प्रश्न को हम देखते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा आई टू यू टू किससे संबंधित है। जब हम आई टू यू टू की बात करते हैं तो यहाँ पर आई टू यू टू का मतलब हम चार देशों से इस तरह से लगा सकते हैं जिनका एक तरह से यह समूह है। जब आई टू की बात करते हैं तो यहाँ पर इंडिया है, इसी के साथ साथ आप देखें तो यहाँ पर देश शामिल है इसराइल, और जब यू टू की बात करते हैं तो यहाँ पर यूएसए शामिल है और साथ साथ शामिल है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। तो इन चार देशों का ये जो समूह है इसे पश्चिम एशिया क्वाड के नाम से जाना जा रहा है। तो इस रूप में आई टू यू टू की अगर हम बात करें तो इसके लिए आपका कथन सत्य है डी। यहाँ पर यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि आई टू यू टू का चार देशों के बीच में यह जो वर्चुअल सम्मेलन है उसका आयोजन किया गया है और यहाँ पर प्रमुख रूप से यह कहा गया है भारत की तरफ से कि आई टू यू टू की तरफ से जो भी एक तरह से आर्थिक सहायता के साथ में किसी भी तरह के फूड पार्क लगाए जाएंगे, भारत उसके लिए अपने यहाँ जमीन देने के लिए तैयार है। इसी के साथ साथ इन चारों देशों ने प्रमुख रूप से जल, ऊर्जा, परिवहन, स्वास्थ्य, अंतरिक्ष और खास सुरक्षा में आपसी सहयोग करने के लिए सहमति दर्ज कराई है। आज के अगले प्रश्न को हम देखते हैं। मौलिक कर्तव्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं? यह है पहला, मौलिक कर्तव्यों का विस्तार भारत में रहने वाले सभी व्यक्तियों के लिए है। ध्यान रखें ये सभी व्यक्तियों के लिए नहीं है, यानी जो भारतीय नागरिक हैं उनके लिए एक तरह से है, न कि जो विदेशी नागरिक हैं उनके लिए। इस आधार पर पहला कथन गलत है। दूसरा, ये कानून द्वारा प्रवर्तनीय है। ध्यान रखें बहुत सारे इस तरह के हमारे मौलिक अधिकार हैं। कुल मिलाकर अगर हम देखें तो संख्या इनकी कितनी है, ग्यारह। और यहाँ पर जैसे अगर हम बात करें भारत के जो राष्ट्रीय चिन्ह है तो उनके संदर्भ में एक तरह से एक सम्मान की स्थिति हमें दिखानी होती है। किसी भी तरह से अगर उसका पालन नहीं होता है तो संसद के माध्यम से कानून बनाकर उस तरह की प्रक्रियाएं बनाई जा सकती हैं। जैसे अगर आप देखें भारत में फ्लैग कोड एक तरह से है, जिसके माध्यम से झंडे का कैसा रूप होगा, किस तरह उपयोग किया जाएगा, वो सारे नियम बने हुए हैं। तो आप कह सकते हैं कि कानून के द्वारा इसका प्रवर्तन एक तरह से संभव है। इस आधार पर दूसरा कथन यहाँ पर सत्य है, पहला सत्य है, तो हमारा उत्तर हो जाता है बी, केवल दो सत्य हैं। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के सामने एक मामला है जिसमें प्रमुख रूप से ये मांग की जा रही है, अगर हम फंडामेंटल ड्यूटी यानी मूल कर्तव्यों की बात करें तो उनके संदर्भ में कहा गया है कि जो भी देश प्रेम के संदर्भ में है या देश की एकता के संदर्भ में है, उनके बारे में कानून बनाकर उसका पालन सुनिश्चित किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए केंद्र सरकार को दो महीने का समय दिया है कि वो इसके संदर्भ में अपना जो उत्तर है वो सुप्रीम कोर्ट में दर्ज करा सकते हैं। इसी आधार पर हमने यह प्रश्न आपसे पूछा है। आज के अगले प्रश्न को हम देखते हैं। पहला कथन, भारतीय तिरंगे के डिजाइन का श्रेय काफी हद तक पिंगली वेंकैया को जाता है। ध्यान रखें पिंगली वेंकैया के द्वारा 1921 में महात्मा गांधी को तिरंगे का पहला एक डिजाइन दिया गया था और अंतिम रूप में पिंगली वेंकैया के द्वारा ही जो तिरंगे का डिजाइन था उसे 1931 में उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा अपने ध्वज के रूप में स्वीकार किया गया। तो भारतीय तिरंगे के डिजाइन का श्रेय काफी हद तक हम पिंगली वेंकैया को दे सकते हैं। उनके इसी योगदान को मान्यता देते हुए 2009 में भारत सरकार ने उनके नाम से एक डाक टिकट जारी किया। पहला कथन यहाँ पर सत्य है। दूसरा, झंडे की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात तीन अनुपात दो होता है। आप ध्यान रखें जब हम झंडे की चौड़ाई और लंबाई की बात करते हैं तो झंडे की चौड़ाई दो होती है और एक तरह से अगर हम बात करें लंबाई तो तीन, ये अनुपात होता है, जो भी एक तरह से आकार हो सकता है झंडे का उसके अनुसार। तो यहाँ पर आप देखें कि जो भी चौड़ाई और लंबाई का अनुपात है वो दो और तीन है, लेकिन अगर लंबाई या चौड़ाई का अनुपात लिया जाएगा तो तीन अनुपात दो, क्योंकि प्रश्न में आपसे चौड़ाई और लंबाई का अनुपात पूछा गया है, इसीलिए ये होगा क्या, दो अनुपात तीन, ना कि तीन अनुपात दो। इस आधार पर दूसरा कथन गलत है। तीसरा, भारतीय नागरिक द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, सत्य है, तो यहाँ पर एक और तीन सत्य है, दूसरा गलत है। इस आधार पर हमारा उत्तर हो जाता है सी, केवल एक और तीन सत्य है। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि अगर हम भारत में फ्लैग कोड की बात करें जो 2002 का कानून है, जिसके माध्यम से जो भी झंडे का आकार या उसमें जो कपड़ा उपयोग होता है, कैसे उसको अलग-अलग जगह उपयोग किया जा सकता है, उसके संदर्भ में नियम दिए गए हैं।
और इसमें अगर हम देखें तो दिसंबर 2021 में एक संशोधन किया गया। इस संशोधन के माध्यम से यह कहा गया कि पहले केवल हाथ से बने हुए यानी हथकरघे के माध्यम से जो कपड़े होते थे, प्रमुख रूप से उन्हीं के आधार पर झंडों का निर्माण भारत में होता था। लेकिन दिसंबर 2021 के संशोधन, जिसे फ्लैग कोड 2002 में किया गया, सरकार ने यह कहा कि पॉलिस्टर या मशीन से निर्मित जो रेशे हैं उनके आधार पर भी झंडों का निर्माण किया जा सकता है। दैनिक क्विज के अपने दूसरे भाग में हम UPSC के द्वारा विगत वर्षों में पूछे गए प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको अभ्यास के लिए देते हैं। आज का प्रश्न हम देखते हैं और यह प्रश्न 2022 की प्रारंभिक परीक्षा में इसी वर्ष पूछा गया है। प्रश्न को हम देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा विनियमित किया जाता है। ध्यान रखें, अगर हम क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की बात करें तो 1999 का कानून है जिसके माध्यम से भारत में सेबी यानी भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड या securities exchange board of India, उसके द्वारा प्रमुख रूप से इसको विनियमित किया जाता है। इस आधार पर पहला कथन गलत है। दूसरा, रेटिंग एजेंसी जिसे लोकप्रिय रूप में आईसीआरए के नाम से जाना जाता है, एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, सत्य कथन है। तीसरा, ब्रिकवर्क रेटिंग्स एक भारतीय क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। तीसरा कथन भी सत्य है। केवल पहला असत्य है, दो और तीन सत्य है, इसीलिए हमारा उत्तर हो जाता है बी, केवल दो और तीन सत्य है। आज के तथ्य में हम असंसदीय शब्द के संदर्भ में प्रमुख रूप से चर्चा करेंगे। आप ध्यान रखें, 18 जुलाई से भारत में जो मानसून सत्र है वो संसद का प्रारंभ होने वाला है और उसके पहले अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से लोकसभा, राज्यसभा और राज्यों के विधानमंडलों में 2021 में जिन शब्दों को असंसदीय माना गया था उन्हीं के आधार पर एक नई लिस्ट जारी की गई है। उन शब्दों को अब एक तरह से असंसदीय घोषित कर दिया गया है। इसके संदर्भ में जो प्रक्रिया है वो लोकसभा सचिवालय के द्वारा असंसदीय शब्द 2021 शीर्षक से जारी की गई है, जिसमें अलग-अलग जो असंसदीय शब्द हैं उनको एक तरह से रखा गया है और इन्हें असंसदीय अभिव्यक्ति की श्रेणी में माना गया है। प्रमुख रूप से ध्यान रखें, जैसे जुमला जी भी बात करें, कोरोना स्प्रेडर, जयचंद, भ्रष्ट जैसे जो शब्द हैं उनको अब असंसदीय शब्द एक तरह से मान लिया गया है। इसी के साथ साथ बाल बुद्धि, स्नूप गेट, इसको भी प्रमुख रूप से असंसदीय शब्दों की श्रेणी में डाल दिया गया है। हम ध्यान रखें, शर्म, दुर्व्यवहार, विश्वासघात, ड्रामा, पाखंड और अक्षम जैसे जो सामान्य बोलचाल के शब्द हैं उनको भी लोकसभा राज्यसभा में असंसदीय अब मान लिया गया है। साथ साथ शकुनी, जयचंद, लॉलीपॉप, चंडाल चौकड़ी, गुल खिलाए, पिट्ठू, ये शब्द भी एक तरह से प्रतिबंधित किए गए हैं। तो लोकसभा सचिवालय की तरफ से जो नई बुकलेट जारी की गई है उनमें इन शब्दों को एक तरह से विस्तारित किया गया है। ध्यान रखें, यह प्रक्रिया नई नहीं है। जैसा कि वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के द्वारा भी कहा गया है कि इस प्रक्रिया का जो पालन है वो उन्नीस सौ चौवन से किया जा रहा है। तो ये नई बात नहीं है, इस तरह के शब्दों को लगातार परिवर्तित किया जाता रहता है और नए शब्द इसमें डाले जाते हैं। अंतिम रूप में आप देखें, ऐसा 2009 में किया गया था जब असंसदीय शब्द के संदर्भ में एक पुस्तिका जारी की गई थी। संविधान के अनुच्छेद 105 पाँच दो की अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि संसद में कोई भी संसद सदस्य, चाहे लोकसभा की बात करें, राज्यसभा की, या उसके द्वारा किसी संसदीय समिति में कोई वक्तव्य दिया गया, कोई बयान दिया गया है, किसी भी प्रकार का वोट दिया गया है, तो उसके संदर्भ में किसी भी अदालत में कोई कार्रवाई एक तरह से नहीं की जा सकती है। हम ध्यान रखें, जो सांसद हैं वो संसद के नियमों के अनुशासन के अधीन एक तरह से रहते हैं। और प्रमुख रूप से लोकसभा में अगर हम देखें तो प्रक्रिया और कार्य संचालन के जो नियम हैं उनमें नियम 380 प्रमुख रूप से देखें, अलग-अलग जो असंसदीय शब्द हैं उनके निष्कासन के संदर्भ में है। यदि अध्यक्ष की राय है कि वाद विवाद में किसी तरह का शब्द उपयोग किया गया है जो मान हानिकारक है, अभद्र है या असंसदीय है या अशोभनीय है, तो अध्यक्ष विवेकाधिकार का प्रयोग करते हुए आदेश दे सकते हैं कि ऐसे शब्दों को संसद की उस कार्रवाई से बाहर कर दिया जाए। नियम 381 प्रमुख रूप से कहता है कि सदन की कार्रवाई के भाग को इस तरह से हटा दिया जाएगा कि तारांकन द्वारा चिन्हित किया जाएगा और कार्रवाई में एक व्याख्यात्मक फुटनोट निम्नानुसार डाला जाएगा, अध्यक्ष के आदेश के अनुसार हटाया गया। मान लीजिए कि यहाँ पर एक शब्द लिखा हुआ है तो इसके साथ में इस तरह से स्टार बना होगा और नीचे लिखा होगा कि अध्यक्ष के आदेश के अनुसार यह शब्द हटा दिया गया संसद की कार्रवाई से। तो यह प्रक्रिया एक तरह से अपनाई जाएगी। और लोकसभा सचिवालय आप देखें तो असंसदीय अभिव्यक्ति के संदर्भ में इस तरह के दस्तावेज जारी करता रहता है। अंतिम रूप में 2009 में जारी किया गया था। अब 2022 में असंसदीय जो शब्द हैं उनकी एक नई सूची लाई गई है, उसमें कुछ नए शब्दों को जोड़ा गया है। तो ये संसद की कार्रवाई में एक तरह से अगर बोले जाते हैं तो बोलने के ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं है, ऐसा लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा स्पष्ट कहा गया है। आप संसद सदस्य के रूप में बोल सकते हैं, लेकिन वो जो शब्द प्रतिबंधित हैं, जो नहीं बोले जाने हैं, जो यहाँ पर 2022 की पुस्तिका में दिए गए हैं, उनको सदन की कार्रवाई से अलग कर दिया जाएगा। तो बोलने का कोई प्रतिबंध नहीं है, वो आपके पास स्वतंत्रता है, लेकिन उसे सदन की कार्रवाई से अलग कर दिया जाएगा। ये हमारा 15 जुलाई 2022 का दैनिक क्विज है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के दैनिक क्विज हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S Exam Prep IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।